दोस्तों मार्वल और डीसी की तो आपने बहुत सारी Superhero Movies देखी होगी और आप उनको बहुत ज़्यादा एंजॉय भी करते होंगे और आपके मन में भी एक सवाल ज़रूर आता होगा कि आखिर इंडिया में ऐसी Superhero Movies क्यों नहीं बनती। तो आज मैं आपको ऐसी ही Superhero Movies के बारे में बताने वाला हूँ जो इंडिया में बन रही हैं और रिलीज़ होने वाली हैं और आखिरी वाली तीन तो बहुत ही ज़्यादा खास हैं, तो उन्हें तो ज़रा भी मिस मत करना। नंबर वन ashwatthama. दोस्तों यह एक सुपर नेचुरल ड्रामा फिल्म होने वाली है जिसको डायरेक्ट करने वाले हैं आदित्य धर, जो उरी जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्म बना चुके हैं Viki koushal के साथ पहले भी। हाँ दोस्तों, आपको इसमें भी Viki koushal ही नजर आने वाले हैं और उनके साथ ही समानता प्रभु भी नजर आने वाली हैं और साथ ही सुनील शेट्टी भी नजर आने वाले हैं। यह फिल्म मल्टीपल पार्ट्स में बनाई जाएगी। इसका पहला पार्ट आपको 2023 के एंड में देखने को मिलेगा। नंबर टू हनुमान। यह भी एक supernatural action adventure film होने वाली है और इस फिल्म के डायरेक्टर हैं प्रशांत वर्मा और इस फिल्म के लीड में आपको तेजा सज्जा, अमृता अय्यर और वरलक्ष्मी शरद कुमार जैसे एक्टर नजर आने वाले हैं। इस फिल्म के कुछ क्लिप को रिलीज किया गया था जिसके विजुअल देखकर आपके होश उड़ जाएंगे और इस फिल्म का बजट वैसे तो बहुत कम है पर इसे भी पैन इंडिया लेवल पर रिलीज किया जाएगा और इसका टीजर ट्रेलर जल्दी ही आने वाला है क्योंकि यह फिल्म भी आपको 2022 के एंड तक देखने को मिल जाएगी। नंबर थ्री minnal Murli 2। यह एक super hero action drama comedy film होने वाली है जिसको डायरेक्ट करने वाले हैं बासिल जो जफी, जिसके लीड में आपको तमीनो थॉमस नजर आने वाले हैं जो आपको इसके पार्ट वन में भी नजर आए थे और यह फिल्म सबको काफ़ी पसंद आई थी और इसका पार्ट टू बनाया जा रहा है और उसे भी पैन इंडिया लेवल पर रिलीज किया जाएगा। हाँ दोस्तों, अब यह नेटफ्लिक्स पर नहीं आएगी बल्कि डायरेक्ट थिएटर में आएगी। नंबर फोर यशराज बैनर भी एक सुपर हीरो फिल्म बना रहा है जो अभी तक अनटाइटल है। इसको डायरेक्ट करने वाले हैं शिव रावेश और इसके अंदर अजय देवगन आपको सुपर विलन के तौर पर नजर आने वाले हैं और अहान पांडे सुपर हीरो के तौर पर नजर आने वाले हैं। यह फिल्म अहान पांडे की डेब्यू फिल्म होने वाली है और वह अपनी पहली ही फिल्म में सुपर हीरो के तौर पर नजर आने वाले हैं। यह फिल्म यशराज बैनर के अंदर बनने वाली है और इसका बजट काफ़ी तगड़ा है। इस फिल्म का अनाउंसमेंट 2022 में किया गया था और यह 2023 के अंत तक रिलीज हो जाएगी। यह फिल्म भी पैन इंडिया लेवल पर रिलीज होगी जो तमिल, तेलुगु और हिंदी में रिलीज होगी। नंबर फाइव शक्तिमान। दोस्तों सोनी पिक्चर इंडिया ने shaktiman movie का अनाउंसमेंट कर दिया है। वैसे तो यह फिल्म 2022 तक रिलीज हो जानी चाहिए थी पर कोरोना के कारण इसे डिले कर दिया गया और अभी तक यह भी फाइनल नहीं किया गया है कि इस फिल्म में शक्तिमान का रोल कौन निभाने वाला है, क्योंकि मुकेश खन्ना की तो अब उम्र हो चुकी है इसलिए वह तो नहीं आ सकते, पर जल्दी ही शक्तिमान के हीरो का भी अनाउंसमेंट होने वाला है और यह फिल्म भी पैन इंडिया लेवल पर रिलीज होगी जो आपको 2023 के एंड में देखने को मिलेगी और इस फिल्म को सोनी पिक्चर इंडिया ही बनाने वाला है।
आपके हिसाब से शक्तिमान किसको लेना चाहिए, comment में जरूर बताइएगा। नंबर 6 Mr India 2, यह एक साइंस फिक्शन ड्रामा फिल्म होने वाली है जिसको डायरेक्ट करने वाले हैं अली अब्बास जफर और इस फिल्म के स्टार कास्ट का भी अभी तक खुलासा नहीं किया गया है। अगर आप मिस्टर इंडिया नाम सुनकर यह सोच रहे हैं कि यह फिल्म अनिल कपूर की फिल्म मिस्टर इंडिया का सीक्वल होने वाली है तो ऐसा नहीं है, इसकी कहानी बिल्कुल ही अलग होने वाली है और इस फिल्म को प्रोड्यूस कर रहे हैं बोनी कपूर और यह फिल्म आपको 2024 तक नजर आने वाली है। नंबर 6 Krrish 4। दोस्तों हमारा सबका फेवरेट सुपर हीरो क्रिश, इसका पार्ट 4 भी आने वाला है जिसको डायरेक्ट करने वाले हैं Hrithik Roshan के पापा राकेश रोशन, जिन्होंने कोई मिल गया, क्रिश और क्रिश 3 को डायरेक्ट किया था। यह तीनों ही फिल्में ब्लॉकबस्टर हुई थी और राकेश रोशन ने Krrish 4 का भी अनाउंसमेंट कर दिया है जो कि पैन इंडिया लेवल पर रिलीज होगी और इसके अंदर आपको Hrithik Roshan भी देखने को मिलेंगे जो टाइम ट्रेवल करके पास्ट में जाएंगे और पिछले सारे किरदार भी आपको नजर आ सकते हैं। और इस फिल्म की शूटिंग 2023 में शुरू होगी और यह 2024 में रिलीज होगी। इसका बजट 300 करोड़ रुपए बताया जा रहा है। तो फिर आप सोच ही सकते हैं कि इसके विजुअल इफेक्ट किस लेवल पर रहेंगे। और Krrish 4 का मेरा को तो बेसब्री से इंतजार है। आपको यह नहीं comment में जरूर बताइएगा और आपकी इन फिल्मों में से कौन सी फिल्म फेवरेट है comment में जरूर बताइएगा।